आप ये देखिए कि इस वक्त गौहर चिश्ती को पुलिस थाने के अंदर।
सबसे पहले बात कर लेते हैं, जब ये प्रेस वार्ता खत्म हुई उसके बाद एक वक्तव्य Hamid Ansari जी की तरफ से आया। इसके कुछ भाग अति महत्वपूर्ण है जो मैं आपके समक्ष रखता हूं और कुछ तथ्य भी रखूंगा। सबसे पहले Hamid Ansari जी ने सारा ठीकरा कांग्रेस की सरकार के ऊपर यह कह के फोड़ा कि जो फॉरेन डिग्निटरीज उपराष्ट्रपति के कार्यक्रम में बुलाए जाते हैं ये सरकार की सलाह से बुलाए जाते हैं। और मैं रीड कर दूं, मैं ये वक्तव्य रखना चाहता हूं जिससे कि बिल्कुल स्पष्ट हो जाए कि उन्होंने क्या कहा। It is a known fact that invitation to foreign dignitaries by the Vice President of India are on the advice of the government, generally through the Ministry of External Affairs. और कांग्रेस पे हम आएंगे, उनसे जो सवाल पूछने हैं वो दोहराएंगे भी, कुछ नए सवाल भी पूछेंगे। लेकिन Hamid Ansari जी खुद कहते हैं कि पूर्व की कांग्रेस सरकार की सलाह पर उनसे मशवरा कर कर ही इन फॉरेन डिग्निटरीज को बुलाया जाता है। दूसरी बात जो हमने उजागर करी थी, 26/11 का आतंकवादी हमला हमारे देश पे किया जाता है और हमने ये भी बताया था कि आतंकवाद से कैसे लड़ना है, ये कांग्रेस पार्टी पाकिस्तान के ISI एजेंट से सीख रही थी। Hamid Ansari जी कहते हैं, I had inaugurated the conference on terrorism on 11th December 2010. The International Conference of Jurists on International Terrorism and Human Rights. As is the normal practice, the list of invitees would have been drawn by the organizers. I never invited him or met him. Nusrat Mirza के लिए ये तस्वीर देखिए ध्यान से। इस तस्वीर में ऊपर लिखा है सेकंड इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, उसके नीचे शीर्षक है टेररिज्म नेशनल एंड इंटरनेशनल, और 27 अक्टूबर 2009 को, और ध्यान दीजिएगा ये जो मुंबई का आतंकवादी हमला हुआ उससे एक साल भी अभी नहीं बीता था, एक साल भी नहीं बीता था, और बीच में बैठे हैं तत्कालीन उपराष्ट्रपति Hamid Ansari जी। और ये देखिए, मंच पे, कहीं और नहीं, ऑडियंस में नहीं, मंच पे बैठे हैं ये बहरूपिये पत्रकार, पाकिस्तान के एजेंट Nusrat Mirza. तो अब वक्तव्य है Hamid Ansari जी का और ये तस्वीर है और ये सवाल है, क्या ये सत्य नहीं है? कांग्रेस पार्टी इसका जवाब दे, सोनिया गांधी जी जवाब दीजिए, राहुल गांधी जी जवाब दीजिए कि इस तरह का कोई भी कार्यक्रम अगर उसका आयोजन होता है तो उसकी क्लियरेंस इंटेलिजेंस एजेंसीज के इनपुट्स के बाद की जाती है और वीजा देने का कार्य तो सरकार ही करती है, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स करता है। तो ये कैसे हो गया कि ऐसा पत्रकार जो पाकिस्तान के ISI से भारत की गोपनीय अति संवेदनशील, मैं दोहरा दूं, जानकारी साझा कर रहा था, वो तत्कालीन उपराष्ट्रपति Hamid Ansari जी के साथ बैठा हुआ है। दूसरी बात, इसी तस्वीर में अगर आप देखें तो सरकार के बड़े वरिष्ठ मंत्री भी बैठे हुए हैं। कांग्रेस की सरकार के वरिष्ठ मंत्री मंच साझा कर रहे हैं, तो क्या यह वाजिब सवाल नहीं है जो भारत की जनता आपसे पूछती है कि ऐसे व्यक्ति को वीजा क्यों दिया गया? वो भारत में आके यहां पे रेकी करता है, जानकारी लेता है और उसके बाद उस जानकारी का इस्तेमाल भारत में आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। भारतीयों की जान को खतरे में क्यों डाला? प्रश्न यह भी पूछा जाना चाहिए कि Hamid Ansari जी, आपकी याददाश्त बहुत अच्छी है, लेकिन क्या नियत में खोट था कि इस 2009 की प्रेस वार्ता का जिक्र आपने अपने वक्तव्य में नहीं किया?
सच शून्य, झूठ सौ प्रतिशत। और यह बात दोहरा के मैं कहूंगा, संवैधानिक पदों पे जो व्यक्ति आसीन होता है, चाहे रहा हो, उसका हम आदर करेंगे, लेकिन देश से बढ़ के कोई नहीं है। अगर ऐसी जानकारी सामने आ रही है, इन सवालों के पूछे जाने से पहले यह जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी की थी, Hamid Ansari जी की थी, सोनिया गांधी जी की थी कि वो जनता को स्पष्ट बताएं, सारी जानकारी दें। और अगर कोई गोपनीय जानकारी है, जैसा मैंने पिछली प्रेस वार्ता में कहा था, तो सरकार को साझा करें सीधा, उसका हम सम्मान करेंगे।
साल 2022 की सबसे बड़ी मर्डर मिस्ट्री का पर्दाफाश पहली बार कैमरे पर सामने आया। मूसेवाला की हत्या का आरोपी गोल्डी बराड़ News18 India पर कबूली हत्या की बात। भड़काऊ बयान देने के आरोप में अजमेर दरगाह का खादिम गौहर चिश्ती हैदराबाद से गिरफ्तार। अजमेर लेकर पहुंची पुलिस, सिर काटने की दी थी धमकी। गुजरात के कई इलाकों में भारी बारिश के बाद बिगड़े हालात, कई जिलों में स्कूल कॉलेज बंद। कच्छ में उफनते नाले को पार करने के चक्कर में ट्रैक्टर पलटा, तो वहीं नवसारी में कोस्टगार्ड ने हेलीकॉप्टर से किया छह लोगों का रेस्क्यू।
बाढ़ का रौद्र रूप कहें, विकराल रूप कहें, अब लगातार लोगों के लिए परेशानी का सबब बनता हुआ नजर आ रहा है। ये।
जिसके इस्तेमाल की ज़िम्मेदारी पुतिन की स्पेशल फोर्स के जवानों को सौंपी गई है, जो बख्तरबंद गाड़ी की छत पर तैनात इस खतरनाक हथियार अर्बालेत डीएम की मदद से यूक्रेन के सैनिकों, उनके ठिकानों और हवाई टारगेट को निशाना बनाने में जुटे हैं। इस हथियार की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसका इस्तेमाल करने वाले जवान को अपनी जान जोखिम में नहीं डालनी पड़ती, और ऐसा इसलिए क्योंकि वो इस हथियार को गाड़ी के अंदर बैठकर कंट्रोल करता है। इसके फायर कंट्रोल सिस्टम में लगे कैमरे की मदद से दुश्मन की मौजूदगी का पता चलते ही उसे बस रिमोट कंट्रोल के बटन दबाने होते हैं, जिसके बाद अर्बालेत डीएम दुश्मनों पर गोलियों की बौछार शुरू कर देता है। पुतिन का यह घातक हथियार एक जगह रुककर ही नहीं, बल्कि चलती गाड़ी से भी दुश्मन पर सटीक निशाना लगाने की काबिलियत रखता है।